जय माँ काली दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गृहस्थ रहकर तंत्र दीक्षा ले सकते हैं या नहीं। आज मैं इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी बताऊंगी और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ऑल पे सेट कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सभी भक्तों को इस वीडियो को शेयर कीजिएगा जो शादीशुदा हैं और जो ना हैं, जो मतलब अपने घर गृहस्थी में रहते हैं और जो कुंवारे हैं उनको भी ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि सभी को सभी के मन में इस बात का डाउट ज़रूर होता है कि बहुत से लोग ऐसे बोलते हैं कि गृहस्थ रहकर तंत्र दीक्षा या फिर भगत लाइन में हम लोग नहीं जा सकते और उससे पहले हम जा सकते हैं या नहीं। तो आज मैं पूरी जानकारी आप सभी को देने वाली हूँ। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि यहाँ तक कि पहले के ज़माने के लोग जो बड़े बुजुर्ग हैं हमारे, वो सब भी हमें कहते थे कि अगर मान लो कोई भी कुंवारा लड़का हो या फिर लड़की हो, अभी के टाइम में भी वो भगत बनेगा, इस लाइन में जाना चाहेगा, तंत्र दीक्षा सीखना चाहेगा, सारा ज्ञान प्राप्त करना चाहेगा, तो उनके गुरु जो जो कि मतलब पिछले ज़माने के होते हैं, जो आ, मतलब पुराने ज़माने के लोग होते हैं, और वो ही लोग ऐसा गलत डाउट रखते हैं कि हम गृहस्थ रहकर भी भगत बन सकते हैं या नहीं बन सकते, तंत्र दीक्षा ले सकते हैं, कोई भी ज्ञान ले सकते हैं या नहीं। तो मैं बता देती हूँ आपको कि दोस्तों कभी भी इस लाइन को, भगत लाइन को, तंत्र वंत्र को कभी भी आप लोगों को बदनाम नहीं करना चाहिए। ये आपको किसी भी कार्य के लिए नहीं रोकता है, ठीक है, ये आपको किसी भी कार्य के लिए नहीं रोकता है। यदि आप लोग किसी के कहने पर ये सोचते हो कि अगर हम भगत बनेंगे तो हमारी शादी नहीं होएगी, जैसे कि लेडीज़ों का ज़्यादातर ये सवाल रहता है, एक बार को लड़कों का नहीं कोई करता तो लेडीज़ों का ज़्यादातर ये जवाब रहता है कि मतलब जो कुंवारी लड़की होती है, जो शादीशुदा नहीं होती है, सिंगल होती हैं, उनके साथ ये हमेशा होता है कि अगर हम भगत बनेंगे, माता काली के बने, किसी के भी बने, तो क्या फिर उसके बाद हम जब भगत बन जाएंगे तो हमारी शादी हो सकती है या नहीं हो सकती। तो उनका जो गुरु होता है वो कहता है कि शादी नहीं हो सकती, एक बार अगर तुम्हारे सर पर माता काली खेल जाएगी या कोई भी देवी देवता खेल जाएगा तो तुम्हारी शादी नहीं होएगी। क्योंकि क्यों नहीं होएगी कि जिससे तुम्हारी शादी होएगी यदि उसको पता लगेगा कि ये भगत है और इसके ऊपर माता काली की सवारी आती है, तो वो व्यक्ति सामने वाला डर जाएगा और वो डर के मारे तुमसे शादी नहीं करेगा, वो मना कर देगा। ये कहना मेरे गुरु का भी था, जो कि मेरे गुरु ने मुझे बोला था, बट मैं इन सब चीज़ों को नहीं मानती हूँ। तो मैं आपको भी बता रही हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं होता, आप कहीं भी पता कर लेना। ये जो कहते हैं ना पहले के ज़माने के लोग होते हैं वो ये सब बातें अपने दिमाग में रखते हैं और दूसरे व्यक्ति को बताते हैं। और जो नए ज़माने के लोग होंगे वो कभी भी आपको ऐसा नहीं बोलेंगे। और पहली बात तो माता काली को आप लोग बदनाम मत करो। माता काली कभी आपको नहीं कहती कि भाई तू मेरा भगत बन और फिर तेरी शादी नहीं होएगी, ऐसा कुछ नहीं। बल्कि स्वयं माता काली ही आपका ऐसी जगह आपकी शादी कराती है कि आप लोग जीवन में हमेशा वहाँ खुश रहो, कभी भी आपको किसी चीज़ की कोई परेशानी ना हो। जो भी आपका लाइफ पार्टनर हो वो हमेशा आपको इज्जत दे, प्यार करे, सब कुछ दे। तो माता काली पे जो व्यक्ति विश्वास करते हैं वो हमेशा करते ही रहें, क्योंकि माँ जो है वो कभी अपने बच्चे का बुरा नहीं चाहेगी और वो अपने बच्चे का हमेशा भला ही चाहती है। तो ये जो लोग कहते हैं कि हम आ, अपने मतलब कुंवारेपन पे अगर भगत बन जाते हैं तो फिर हमारी शादी नहीं होती, तो ऐसा बिल्कुल कुछ भी नहीं है। अगर आपकी चाहत है, अगर आप भगत बनना चाहते हो तो आप लोग सौ परसेंट बन सकते हो। अगर माता काली ने चाहा तो आपकी ऐसी जगह शादी कराएगी कि आपने सपने में भी सोचा नहीं होगा। ठीक है, तो गृहस्थ रहकर भी आप लोग अपने भगत लाइन में जा सकते हो, कोई ऐसी बात नहीं है। कभी भी माता काली, कोई भी देवी देवता या तंत्र मंत्र कोई कभी भी आपको ये नहीं कहता कि तुम केवल हमारी ही सेवा करो और शादी ब्याह मत करो, कोई भी अपना कार्य मत करो, खाली तुम हमें ही हमारी सेवा करो। ये देवी देवता कोई भी ऐसा कुछ नहीं कहता, ये सब अपने मन की मर्जी होती है। अगर आपकी चाहत है भगत बनना, तांत्रिक बनना, अघोर बनना, तो आप बेशक बनो, बट कभी भी लाइफ में किसी का गलत मत करो। हमेशा अच्छा करोगे तो आपके साथ भी अच्छा ही होगा। यदि आप किसी के साथ गलत करोगे तो उससे भी ज़्यादा गलत आपके साथ होगा। ठीक है, तो मैंने आप सभी को बता दिया है कि गृहस्थ रहकर भी तंत्र दीक्षा आप लोग आसानी से ले सकते हो और ऐसी कोई बात नहीं है। ज़्यादातर तो ये लड़कियों के साथ ही होता है कि अगर लड़की कोई भगत बनेगी या फिर भगत भी ना बने, केवल उसके ऊपर माता की सवारी ही आ जाए, तब भी लोग बाग बोलते हैं कि इसकी शादी नहीं होएगी। लोग बाग जिससे भी शादी अगर रिश्ता करते हैं तो वो डरते हैं, लोगों का कहना ऐसा है। बट यहाँ पर ज़ीरो परसेंट ऐसा भी कुछ नहीं है। जब भी माता काली चाहती है अपने बच्चों का तो भला ही चाहती है, वो कभी किसी का बुरा नहीं चाहेगी। ऐसे ही मेरे गुरु ने मुझे कहा था, सेम जो मैं आपको बता रही हूँ यही चीज़ मेरे साथ हुई थी। उसने तभी मुझे माता काली नहीं दी थी खेलने वाली, क्योंकि इसीलिए नहीं दी कि शादी नहीं होएगी। और मैं आपको एक बात बताऊं, एक मेरी फ्रेंड है जो कि माता काली उसके की भगत है और उसके ऊपर माता काली की सवारी भी आती है, कामाख्या की भी आती है, योगनियाँ भी आती हैं, सब सवारी उसके ऊपर आती है। और अभी ही मतलब एक साल हो गया अभी उसकी शादी हुई है और इतने अच्छे घर में हुई है कि खूब अच्छा पैसे वाला लड़का है, कभी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, अच्छा कमाता है।
सब कुछ फर्स्ट क्लास है। तो किसने कराई? माता काली नहीं कराई है ना। तो इसीलिए आप लोग इस चीज़ से बिल्कुल अपने दिमाग में मत लाओ कि अगर हम भगत बनेंगे तो हमारी शादी नहीं होएगी, अगर हमारे ऊपर सवारी आएगी किसी भी देवी देवता की तो हमारी शादी नहीं होएगी। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप किसी की बातों में मत आओ, केवल अपने मन की सुनो और दिल की सुनो। जब भी कभी आपको ऐसा महसूस भी हो या फिर कोई बोले तो एक कान से सुनो, दूसरे से निकाल दो। बस केवल आप माता काली के ऊपर विश्वास करो और माता काली ही आपका कल्याण करेगी। ठीक है। तो ये जो गृहस्थ रहकर भी आप लोग तंत्र दीक्षा ले सकते हो किसी से भी और भगत भी बन सकते हो आसानी से। और बल्कि मैं एक बात आपको और बता दूं कि जो कुंवारे भगत में बात होती है ना, वो शादीशुदा में नहीं होती। जो कुंवारा भगत बनता है ना, जो कि पवित्र होता है एकदम, तो वो पवित्रता में जितनी बात होती है ना, उतने शादीशुदा में बात नहीं होती। तो बहुत से लोग, लड़के लोग ज़्यादातर यही करते हैं कि अपनी शादी से पहले ही भगत बन जाते हैं, फिर उसके बाद शादी करते हैं, क्योंकि उनका कुंवारे का जो हाथ होता है ना, बहुत तेज़ी से कार्य करता है, बहुत अच्छा चलता है। ठीक है दोस्तों, मैंने आप सभी को अच्छे से समझा दिया, तो ये डाउट भी आपका क्लियर हो ही गया होगा। यदि आपका कोई भी सवाल है, किसी भी जानकारी पे आपको पूछना है, तो आप मुझे कमेंट में बता दे करो, मैं आपको एक वीडियो बनाकर उसके ऊपर दे दे करूँगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव।